भ्रष्टाचार
ब्रेक के बाद आपका बहुत स्वागत है। ब्रेक के दौरान भी लगातार चर्चा हो रही है, इस मसले पे मथा जा रहा है कि हम आखिर इस चर्चा में पा क्या रहे हैं। क्या भ्रष्टाचार को निम्नतम स्तर पे लाना किसी भी पार्टी, किसी भी संगठन, किसी भी व्यक्ति की जीत है? चर्चा हम इस पे भी करेंगे, क्योंकि करप्शन लेस फंक्शनिंग क्या आदर्शवादी स्थिति है और उस आदर्शवादी स्थिति में पहुँचने के लिए समय कितना चाहिए होता है किसी भी संस्था, किसी भी व्यक्ति को। एसपी गुप्ता जी भी हमारे साथ इस पैनल में हैं। एसपी गुप्ता जी, इस मसले पे हम आपसे भी चाहेंगे कि आपके मन में कोई सवाल हो तो आप उसका जवाब लें सुदेश अग्रवाल से।
नहीं सुदेश जी, ऐसा है, देखिए आपने जो अपनी पार्टी का विजन है बहुत अच्छा रखा है।
जी।
और इसमें मैं समझ नहीं नहीं, जो मैंने आपने गागर में सागर भरते हैं ना जैसे, उसमें ही सब पॉइंट्स मेनली ले लिया आपने, करेक्टर निर्माण पे ले लिया, भ्रष्टाचार पे ले लिया।
अभी सिर्फ भ्रष्टाचार पे रखा है जी। जी। जी।
और जहाँ भ्रष्टाचार मुक्त की बात करते हैं वहाँ आपने चरित्र निर्माण पर बात की है, एजुकेशन सिस्टम में सुधार की बात की है। लेकिन हमारे देश में देखने में ये आया है, जब भी कोई सुधार लाता है कोई व्यक्ति या पार्टी, उसका बड़ा विरोध का सामना करना पड़ता है उसमें।
जी। जी।
जब तक वो सशक्त पर्सनैलिटी ना हो या कोई पार्टी का ध्येय ना हो, उसके लिए बड़ा मुश्किल है। क्योंकि यहाँ भिन्नता में एकता, जैसे इतनी जाति हैं, धर्म है, तो उसमें आपकी पार्टी जो आप विजन इसको कैसे करेंगे, मतलब ये मुझे
देखिए देखिए आपने जो सवाल उठाया है वो पॉलिटिकल सवाल उठाया कि हम वहाँ तक पहुँचेंगे कैसे, कि जिससे कि हम अपना काम जो विज़न है हम उसको लागू कैसे करेंगे, कि किस तरीके से हम पहुँचेंगे। ये आपकी बात बिल्कुल सही है कि ये बहुत बड़ी चुनौती होती है एक नई पार्टी के लिए, नए लीडरशिप के लिए, जो कि वैचारिक बात करता है। और ये चुनौती को हम झेल भी रहे हैं। ऐसा नहीं है कि क्योंकि हम तो फील्ड में रहते हैं, जनता से संपर्क में रहते हैं और उसको हम झेल भी रहे हैं। हमारा काम यह है कि हम जनता को अपने विचारों से अवगत करवाएँ और वो हम बखूबी करवा रहे हैं। जितना हमारे संसाधन हैं, रिसोर्सेज हैं, जितनी हमारे अंदर ताकत है, हम उससे उनको अवगत करवा रहे हैं। हमारी पूरी टीम, जितने भी हमारे साथ लोग जुड़े हुए हैं, चुनाव लड़ रहे हैं, वो इसी दिशा में काम कर रहे हैं कि हम जनता को ये बताएँ कि भाई ये हो सकता है अगर आप, लेकिन फैसला जनता को करना होगा कि क्या वो भ्रष्टाचार के खिलाफ प्रशासन के अंदर भ्रष्टाचार मुक्त लोगों को भेजना चाहती है या नहीं भेजना चाहती। अगर नहीं भेजना चाहती है, जो हो रहा है वो होता रहेगा।
लेकिन उसका खामियाजा किसको भुगतना पड़ता है? खामियाजा तो सभी प्रदेश की जनता को भुगतना पड़ता है, हम भी उसमें से एक हैं तो भुगतेंगे। लेकिन अब हम लोकतंत्र, लोकतांत्रिक प्रक्रिया के अंदर हैं, तो ये इस प्रक्रिया को या तो हम ना मंजूर करें या इसका जो परिणाम आते हैं उसको स्वीकार करके उसके हिसाब से चले। समस्त भारतीय पार्टी की ये सोच है।
सुदेश जी, एक सवाल मेरा भी है आपसे।
जी
आपने चूँकि चरित्र निर्माण पे जोर दिया है, शिक्षा को दुरुस्त करने की बात कही है, मुझे लगता है कि ये बहुत लंबा प्रोसेस है, इसके लिए लंबे समय तक कार्यरत रहना होगा, आंदोलनरत रहना होगा, चाहे आप सरकार में रहें चाहे आप सरकार में ना रहें।
जी, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं कि शिक्षा के माध्यम से एक लंबा प्रोसेस है, लेकिन चरित्र निर्माण कभी भी छोटा प्रोसेस नहीं होता है। चरित्र निर्माण के लिए आप ये देखिए कि अगर हमने ये कार्य 25 साल पहले शुरू किया होता तो आज हम एक पीढ़ी, नई पीढ़ी पैदा कर देते जो भ्रष्टाचार मुक्त होती।
जी हाँ,
लेकिन कहीं ना कहीं से तो शुरुआत करनी पड़ेगी। आप देखिए ना, मैंने कहा कि भ्रष्टाचार को हमें शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म, मीडियम टर्म, हर किस्म की पॉलिसी से हमें काम करना होगा। शॉर्ट टर्म के अंदर हमें क्विक रिजल्ट चाहिए, उसके लिए काम करना होगा। मीडियम टर्म के लिए हमें अपनी शिक्षा के लिए काम करना पड़ा होगा, हमें अपने तंत्र को बदलना होगा। तो ये जब तक कि हम पूरा एक लॉन्ग टर्म स्ट्रेटजी से भ्रष्टाचार को घेरने की बात नहीं करेंगे, आप ये कहें कि भी रातों रात भ्रष्टाचार खत्म हो जाएगा, ऐसा नहीं होने वाला, ये हमारा मानना है।
अगले मुद्दे पे आए।
हाँ, मैं अगले मुद्दे पे अपनी ब्रीफिंग जो है वो करता हूँ। बिजली, बिजली के ऊपर, क्योंकि बिजली एक बहुत बड़ी समस्या प्रदेश के अंदर है और बहुत सी सरकारों ने यहाँ पर बार-बार ये कहा कि हम 24 घंटे बिजली देंगे। आप अभी के घोषणा पत्रों में भी ये कहा गया है कि हम 24 घंटे बिजली देंगे, भाजपा ने भी कहा है, लोपा ने भी कहा है कि हम 24 घंटे बिजली देंगे। मैं इसके ऊपर कहना चाहूँगा कि अ, समस्त भारतीय पार्टी की सोच क्या है बिजली प्रबंधन को लेकर। देखिए कि बिजली के तीन हिस्से होते हैं, जनरेशन, ट्रांसमिशन जो कि बिजली एक जगह से दूसरी जगह जाती है, और फिर डिस्ट्रीब्यूशन। जनरेशन के अंदर हरियाणा पीछे है, ये क्योंकि यहाँ पर जो बिजली की जो डिमांड है, मांग है, वो 10,000 मेगावाट के करीब है और ये जो बढ़कर आगे जाके और भी बढ़ जाएगी 2016-17 तक तो ये 14,000 मेगावाट तक बढ़ जाएगी। लेकिन आपकी जो सप्लाई है यहाँ पर वो साढ़े चार हज़ार मेगावाट है, ये इसके करीब जो है इतने पावर प्लांट्स हैं।
हम्म।
तो बाकी बिजली तो जो है आप परचेज कर रहे हो, चाहे वो आप आपका यहाँ से ही प्लांट लगे हुए हैं, जो हरियाणा के अंदर प्लांट लगे हैं उसमें आपका शेयर ही पच्चीस परसेंट है, जो प्लांट लगे हुए भी हैं उसके अंदर आपका पूरा से हंड्रेड परसेंट शेयर नहीं है। तो यहाँ से आप बिजली खरीद रहे हो। पहले तो आपूर्ति जो है बिजली की जो सप्लाई है उसके ऊपर प्रश्न चिन्ह है कि बिजली की सप्लाई हरियाणा प्रदेश के अंदर मांग के हिसाब से नहीं हो सकती है, क्योंकि जब तक कि हम जनरेशन या ट्रांसमिशन या परचेज पावर, पहले तो हम इसको सुदृढ़ करेंगे, और जब तक ये नहीं हो जाता है समस्त भारतीय पार्टी एक प्रायोरिटी सेक्टर बनाएगी।
हम्म।
सबसे पहले हमारा जो प्रबंधन है, जो बिजली विभाग का डी एच बी है, जो उत्तरी हरियाणा दक्षिण बोर्ड है या दक्षिण हरियाणा है, इनको हम सुचारू रूप से इनको सक्रिय करेंगे, इनके अंदर जो अनियमितताएं हैं इनको दूर करेंगे, जिससे क्या है कि बिजली का जो हमारे पास बिजली है उसका शेड्यूल जनता के साथ बिल्कुल नियंत्रण तौर से उनको मिले कि इतने बड़े बिजली कट होगा, इतने वोल्टेज की बिजली आएगी, इतना ये काम होगा। पहले तो हम इस डिपार्टमेंट को सक्रिय बनाएंगे, क्योंकि ये सक्रिय बनाना बहुत ज़रूरी बात है।
हम्म।
आज आप देखिए कि बिजली का बिल देने के लिए आपको लाइनें लगानी पड़ती हैं। बिजली का बिल जब जो सरकार को पैसा देना है उसके लिए भी लाइन लगाना पड़ना, ये तो एक अचंभे की बात है कि पैसे देने के लिए भी आपको लाइन लगानी पड़ती है। तो इसको हम ये जो जो अनियमितताएं हैं इनको हम सुचारू करेंगे।
हम्म।
फिर किसानों के लिए बिजली, किसानों के लिए बिजली मुहैया करवाना बहुत ज़रूरी बात है, उसको हम ठीक करेंगे कि किसानों को शेड्यूल के हिसाब से जितनी बिजली है उसके हिसाब से उनको मुहैया, उनकी ज़रूरत के हिसाब से समय पर, ये नहीं कि भी आपके ज़रूरत है और चार दिन के बाद बिजली आ रही है, क्योंकि किसान एक कमोडिटी ऐसा है कि उसको समय पर काम करना है। अगर समय पे उसको बिजली नहीं मिलती है तो देश को भी नुकसान होता है, प्रदेश को भी नुकसान होता है।
हम्म।
तो किसानों की, फिर घरेलू बिजली, घरेलू बिजली को हम 24 घंटे मुहैया करवाएंगे, क्योंकि घरेलू बिजली जो है उसमें ज़्यादा डिमांड नहीं होती है।
हम्म।
अगर मेगावाट आप कैलकुलेट करोगे तो उसमें ज़्यादा डिमांड नहीं होती है, आप उसको 24 घंटे मुहैया करवा सकते हो, उसके अंदर हम 24 घंटे करेंगे। और साथ ही साथ जो हमारे प्लांट्स लगे हुए हैं यहाँ पे जनरेशन प्लांट्स हरियाणा के अंदर, उनकी क्षमता जो है वो बंद रहते हैं। कभी दो यूनिट बंद होते हैं तो कभी एक यूनिट बंद होता है, कभी चाइनीज़ का चाइनीज़ का बहाना लगाया जाता है कि ये चाइनीज़ का मटेरियल है। तो ये जो अनियमितताएँ बिजली विभाग के अंदर, हम सक, इसको ठीक करेंगे। चोरी के लिए भी हरियाणा के अंदर बिजली की चोरी अपने आप में एक समस्या है, उसके लिए कई कदम उठाए जा चुके हैं। आज मीटर जो है बाहर लग गए हैं, इंसुलेटेड वायर्स लगा दी गई हैं, आज इसको भी हम ठीक करेंगे। और एक और समस्या बिजली को लेकर कि गांव के अंदर आप देखिए कि तारें जो हैं, बिजली की तारें जो ऊपर से घरों के ऊपर से जाती हैं, ये वो उनका बहुत ही बुरा इंतजाम है, मतलब कि वो कहीं भी सुचारू रूप से दिखती नहीं है। और मैं इसको ये मानता हूँ कि इसमें पैसे की ज़रूरत नहीं है, इसमें तो सिर्फ यहाँ पर जो बिजली विभाग के कर्मचारी हैं उनकी सक्रियता की ज़रूरत है और राजनीतिक सोच की ज़रूरत है कि भी राजनीतिक लोग जो हैं सही फैसले लेके सही नीति से काम करें।
हम्म। उद्योगों के लिए, कल कारखानों के लिए बिजली।
हाँ जी, हमें बिजली उस पर भी आ रहा हूँ।
जी।
उद्योग के लिए, उद्योग के लिए आप, मेरे कई उद्योगपति दोस्त हैं, उनसे मेरी चर्चा होती है, वो कहते हैं जी हमें जो है अगर बता दिया जाए कि बिजली का ये हमारा स्केड्यूल है और ये रेट पे चलेगी तो उसमें हमें कोई समस्या नहीं है, लेकिन उसके अंदर बदलाव बहुत जल्द जल्द बदलाव कर दिए जाते हैं, रेट भी बदल दिया जाता है।
जी।
आपने एक लॉन्ग टर्म कॉन्ट्रैक्ट लिया हुआ है और लॉन्ग टर्म कॉन्ट्रैक्ट जो है उसमें आपकी बिजली की रेट आपके बदल दिए गए, तो आपका तो सारा हिसाब किताब ही बदल गया।
जी।
तो उद्योग ये चाहता है कि उन्हें बिजली की कंटिन्यूस सप्लाई जो है, अनइंटरप्टेड सप्लाई वो मिलनी चाहिए। उसके लिए समस्त भारतीय पार्टी काम करेगी और जब हम काम करेंगे तो उससे क्या होगा कि यहाँ पर जो रोज़गार के अवसर हैं या आर्थिक समृद्धि है वो तभी आएगी जब बिजली की जो समस्या है इसे इसका समाधान किया जाएगा।
सुदेश जी, आपने सारी बातें रखी, बड़ी अच्छी बात है, होना चाहिए, लेकिन जब हमारे पास जनरेशन नहीं है, आपने कहा कि उत्पादन बिजली का नहीं है, तो सारी चीज़ें आप करेंगे कैसे?
हम्म, हम्म, हम्म,
दूसरी बात, जो लाइन लॉस होता है, बहुत बड़ा जो कारण है बिजली का, जो लाइन लॉस है, क्योंकि जो तारें हैं, जो पूरा सिस्टम है, जो ढांचा जो बना हुआ है, जो इक्विपमेंट्स हैं, वो बहुत पुराने हैं।
जी। हम्म, हम्म,
जो बिजली की चोरी होती है उसमें आम आदमी चोरी कम करता है, जो प्रभावशाली लोग हैं वो चोरी ज़्यादा करते हैं, और राजनीतिक षड्यंत्र या राजनीतिक शह पर बिजली की चोरी खूब होती है, बिजली के बिल तक नहीं भरे जाते। जब तक उन समस्याओं को नहीं सुधारेंगे, जितनी जनरेशन आपके पास है, जितना उत्पादन है, वही प्रॉपर अगर चला जाए इन सब चीज़ों से, तो बहुत कुछ काम हो सकता है।
बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप। देखिए, दो चीज़ें हैं इसके अंदर। देखिए नहीं अनिल जी, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं। जनरेशन की बात करता हूँ, आपने कई मुद्दे इसके अंदर उठा दिए हैं। जनरेशन के अंदर हरियाणा के अंदर जनरेशन करना, देखिए या तो आप कोयले से जनरेशन करेंगे या फिर आप डीजल से करेंगे, तो दोनों दोनों रिसोर्सेज आपके पास हैं नहीं। यहाँ पर यहाँ पे एक परमाणु संयंत्र का जो काम शुरू किया हुआ है फतेहाबाद के अंदर, वो भी एक किस्म में एक पर्याप्त है कि भी हम उसके अंदर जनरेशन जनरेशन के साथ साथ यहाँ पे जो आप पावर परचेज एग्रीमेंट्स कर सकते हैं, लॉन्ग टर्म एग्रीमेंट कर सकते हैं।
जी।
आप हिमा हिमाचल से एग्रीमेंट कर सकते हैं हाइड्रो पावर परचेज करने का, आप अडानी से पावर परचेज करें, 1500 मेगावाट परचेज करें। आपको ज़रूरत नहीं है कि आप यहाँ पर पावर प्लांट्स ही लगाएं, आप यहाँ पर पावर परचेज एग्रीमेंट कर सकते हैं। आप, आप, आप आपके पास अगर पैसा है तो आप पैसा दीजिए, आपको बिजली मिल जाएगी, उसमें कोई समस्या नहीं है। जो आपने जो दूसरी बातें कही हैं कि चोरी की बात कही है, ट्रांसमिशन लॉसेज हैं, आपको एक चीज़ मैं ये बता देना चाहता हूँ कि ये भावना है कि ट्रांसमिशन लॉसेज बहुत ज़्यादा हैं। मेरी एक सुपरिंटेंडिंग इंजीनियर हैं, उनसे मेरी बात हुई है। आजकल ट्रांसमिशन लॉसेज, जो हाई टेंशन ट्रांसमिशन की बात कर रहा हूँ मैं, लो टेंशन की बात नहीं कर रहा हूँ, उसमें ट्रांसमिशन लॉसेज इतने ज़्यादा नहीं हैं। आज उनके ऊपर नियंत्रण पाया जा चुका है, तो ट्रांसमिशन लॉसेज बहुत मिनिमाइज कर दिए गए हैं। तो ट्रांसमिशन लॉसेज की इतनी बड़ी प्रॉब्लम नहीं है यहाँ पे चोरी की। और मैं इसको ये मानता हूँ कि यहाँ पर प्रबंधन जो है उसकी सबसे बड़ी समस्या है, और राजनीतिक सोच की, राजनीतिक काबिलियत की वो सबसे बड़ी समस्या मैं मानता हूँ। अगर ये इसको ठीक करें, इसको जो है सुचारू रूप से चलाया जा सकता है। जितने रिसोर्स
कैसे करेंगे आप उसको? जो राजनीतिक सोच की आप बात कर रहे हैं, राजनीतिक प्रबंधन की आप बात कर रहे हैं, उसको कैसे करेंगे आप?
हम्म। देखिए राजनीतिक सोच
मैं इस सवाल में सप्लीमेंट ये करना चाह रहा हूँ कि रिन्यूएबल सोर्स ऑफ एनर्जी, जिसमें विंड पावर है, सोलर पावर है, उस पर आपकी पार्टी का क्या विजन है?
जी, जी। नहीं, आपने बिल्कुल सही बात आपने उठाई है, शायद ये मेरे से स्किप भी हो गया है कि मैं इसके ऊपर सोलर पावर के ऊपर नहीं कहा मैंने।
जी। जी।
और सोलर पावर का इस्तेमाल जो है हरियाणा के अंदर बखूबी तौर पे किया जा सकता है और हम उसके लिए नीतियाँ बनाकर उसको बढ़ावा देंगे। ये मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ कि इसके ऊपर हम बढ़ावा देंगे। और जो आपने अनिल जी कहा कि राजनीतिक सोच, देखिए कि राजनीतिक सोच में तो यह है कि जो आपका बिजली मंत्री है उसके ऊपर ज्ञान होना चाहिए, वो उसको बिजली का ज्ञान होना चाहिए।
लेकिन दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति तो यही है कि जो मंत्री जिस विभाग का बनाया जाता है, शायद उस विभाग के एबीसी उस मंत्री को नहीं पता होती, सिर्फ पॉलिटिकल दबाव की वजह से, कंपल्शन की वजह से उनको बना दिया जाता है।
हाँ जी, यस, उसको पता ही नहीं होता है। देखिए ये, हाँ, ये ये बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। तो लेकिन ये समस्त भारतीय पार्टी इसको बदलेगी, इस इस, इस चीज़ को बदलेगी, बदलेंगे हम कि जो काबिलियत रखता है वही उस विभाग का मंत्री बने, जिससे क्या कि उसको जानकारी हो।
नहीं सुदेश जी देखिए, ये बिजली की जो समस्या है सभी मानते हैं भी इससे बड़ी कोई समस्या नहीं आज।
जी। जी।
और इसमें जैसे सोलर पॉइंट का आया, नॉन कन्वेंशनल एनर्जी जो है वो साधन हरियाणा में नील मात्र है, बिल्कुल है ही नहीं।
हाँ बिल्कुल ठीक बात है, सोलर पावर तो है ही नहीं है।
और दूसरा इस बारे में मैं कहूँ, मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, आप हमारा इतना गोवंश है, हम अगर बायोगैस लगाएं, जो गांव में बिजली की रिक्वायरमेंट है
ये हम्म हम्म
हम्म।
वो सब समस्या दूर हो सकती है केवल बायोगैस से।
आप देखिए, आप जो गुप्ता जी जो आपने कहा है, आपने जो सुझाव रखा है, बहुत ही बढ़िया सुझाव है और इसको शायद आपने कई और सरकारों के सामने भी रखा होगा, लेकिन क्या है कि मानते नहीं है।
नहीं, मैं यही कह रहा हूँ, आप आपकी पार्टी इसमें क्या ले, क्योंकि आपने इस पॉइंट पे लिया नहीं ना, मैं इसलिए कह रहा हूँ।
हम करेंगे, हम आपके साथ, देखिए हम सभी से, देखिए हाँ, हम जनता से भी, जैसे आप जैसे लोगों से जो कि सुझाव दे सकते हैं कि कैसे बिजली की समस्या से निपटा जा सकता है, हम ओपन फोरम में ये डिस्कस करके और सुझावों को लागू करेंगे। इसीलिए मैंने कहा कि नीयत का, राजनीतिक नीयत का होना, सोच का होना बहुत ज़रूरी बात है। अगर राजनीतिक नीयत होगी, मंत्री काबिल होगा, बैठ के समस्या का समाधान करेंगे तो समाधान होगा। समस्त भारतीय पार्टी इस चीज़ को मानती है कि होगा।
क्योंकि मेरा मेरा इसमें कहना यही है, देखिए जनरेशन आपने माना हरियाणा में जैसे स्थिति है, यहाँ बड़ा मुश्किल है, नेचुरल रिसोर्सेज नहीं है हमारे यहाँ।
सुदेश जी एक प्रॉब्लम,
जी बिल्कुल ठीक बात।
आपको ज़्यादा आपकी पार्टी को मेरा यही कहना है भाई नॉन कन्वेंशनल एनर्जी है, सोलर है और बायोगैस, इस पर आप करेंगे तो आपको ज़रूरत ही नहीं है किसी से पावर परचेज एग्रीमेंट करने की ज़रूरत नहीं, तो आप सारा कुछ कर सकते हैं।
हम्म। देखिए आप, मैं आपके सुझाव से मतलब कि एक्सेप्ट करता हूँ और अब मौका मिला तो इसको लागू करेंगे।
मेरा और पोल्यूशन फ्री है ये सबसे
नहीं
सुदेश जी एक चीज़ और
बड़ी बात।
जी।
है कि जो बिजली के बिल है, एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है कि बिजली के बिल लगातार बढ़ते जा रहे हैं, बिजली की सुविधा उतनी नहीं है, बिजली कट होती है, बिजली फ्लैक्चुएट होती है, और लेकिन बिजली के बिल बढ़ रहे हैं, दर बढ़ती जा रही है।
हम्म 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 हम्म
और किसानों को बिजली देने के नाम पे जो सारा जो खर्चा है वो आम आदमी के ऊपर पड़ता है, जो गैर किसान है।
हम्म।
इस पर आप कैसे रोक लगाएंगे? आम आदमी को राहत कैसे मिलेगी?
देखिए कि हमने कहा कि एक सब्सिडी जो स्टेट के अंदर जो किसानों को दी जाती है और वो उसका मिसयूटिलाइजेशन भी होता है सब्सिडी का, और किसानों को सब्सिडी के लिए क्योंकि वोट बैंक की राजनीति होती है तो वहाँ पे सब्सिडी। किसानों की समस्याओं का समाधान करना, उनका रेवेन्यू बढ़ाना बिल्कुल सही बात है, जायज़ बात है, उसके लिए होना चाहिए जिससे उनकी लागत हो, लागत के हिसाब से उनका जो है उनको समर्थन मूल्य मिलना चाहिए। लेकिन आप किसानों के लिए हमने क्या किया है कि हम एक कृषि कार्ड के हमने प्रावधान किया अपनी पॉलिसी के अंदर कि कृषि कार्ड के माध्यम से हम उनको सभी सुविधाएँ मुहैया करवाएँगे और जो उनकी सब्सिडी है उस उस कृषि कार्ड के माध्यम से हम उस सब्सिडी को उसको देंगे, जिससे क्या है कि इस चीज़ को कंट्रोल में लाया जा सके। लेकिन यहाँ पर मैं आपको बिजली की जो समस्या है, चाहे वो किसानों के लिए है, चाहे सब्सिडी की है, चाहे किसी किस्म की समस्या है, मैं ये मानता हूँ कि अगर लीडरशिप की नीयत साफ़ है, योग्यता रखते हैं और कर्मठता से काम करना चाहते हैं, तो और जो अफेक्टेड लोग हैं उनके साथ मिल बैठकर आप चर्चा करके समस्या का उनको साथ लेके आप समस्या का समाधान निकाल सकते हैं।
हम्म। हम्म।
मेरा सवाल ये है जी कि जो आम आदमी के ऊपर बिजली के बिल का बोझ बढ़ता है लगातार,
जी।
देखिए बिजली का
उस बिजली के बिल के बोझ को कम कैसे करेंगे आप?
देखिए बिजली का जो बोझ बढ़ता जा रहा है, जब एक इकोनॉमी ग्रो होती है, देखिए इस चीज़ को आप समझिए, जब आर्थिक तौर पे संपन्नता आती है बिजली की खपत ज़्यादा होती है। आज जब आर्थिक संपन्नता नहीं है तो बिजली की खपत कम होती है। आज सभी लोग वॉशिंग मशीन भी लगाना चाहते हैं, आप सभी लोग माइक्रोवेव भी लगाना चाहते हैं, आप सभी लोग ज़्यादा एसी भी लगाना चाहते हैं।
ये बिजली की दर तो बढ़ जाएगी, खपत ठीक है, खपत जितनी करेंगे उतना पैसा देंगे, लेकिन जो रेट ऑफ जो है
ये देखिए रे, रेट ऑफ बिजली तो जैसे किसान के लिए आप जो जो रेट कॉस्ट आ रही है, कॉस्ट से ज़्यादा समर्थन मूल्य है। आज जो बिजली कमर्शियल जो बिजली जनरेशन है वो कमर्शियलाइज है।
नहीं, इसमें जितना खर्चे मिसमैनेजमेंट का खर्चा है वो इसमें आप कम करने की कोशिश करें,
वो, वो जो मिसमैनेजमेंट हो रहा है वही बात कर रहे हैं
नहीं नहीं, मैं
उसके कारण
बार बार, चाहे बिजली चोरी
मिसमैनेजमेंट
बढ़ गया
की बात है, चाहे
को तो मैंने कहा ना कि आप देखिए कि मिसमैनेजमेंट को तो हमने कहा कि उसको तो हम ख़त्म करेंगे ही करेंगे। जी पहली बात तो मैंने इसके बारे में कह चुका कि सुचारू विभाग को सुचारू रूप से चलाएंगे, लेकिन कई कई ऐसे फैक्टर्स होते हैं जो कि पावर परचेज एग्रीमेंट्स के अंदर आप किस रेट से बिजली खरीद रहे हैं, वो उसके अंदर घपला है।
भाई, उसमें बड़ा घपला है।
वही वही सब चीज़ तो आपको चेक करनी पड़ेगी।
हाँ, वो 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 उस, उसके अंदर घपला है।
यही चीजें इससे इन तरीकों से आप कम कर
तो ये ये ये,
जी।
सकते हैं।
ये सारे घपले जो हैं, नहीं नहीं, ये सारे घपले जो हैं, अगर एक ही चीज़ से इनको कम काबू किया जा सकता है, अगर यहाँ
जी, अगर इन सब पे चेक हो जाएगा तो बिजली की दर भी कम हो जाएगी।
कहने का मतलब यह है कि रूट को रेगुलराइज करें तो चीजें अपने आप ठीक हो जाएंगी।
पे जो यस यस वो नहीं, आप देखिए, आप पर आप देखिए कि मैं मैं तो इस चीज़ को मानता हूँ क्योंकि प्रबंधन में के अंदर मेरे एक लंबा एक्सपीरियंस है, गुप्ता जी का भी लंबा एक्सपीरियंस है। अगर आपकी प्रबंधन करने की नीयत साफ हो, हर समस्या का समाधान निकाला जा सकता है, उसकी सोच रखी जा सकती है। और आज तक के नेताओं
जी।
सुदेश जी, ये ये ये
ने
जी।
सारे पॉलिटिकल लोग ये बात कहते
वो
नहीं नहीं, आजकल के नेताओं ने आज तक नहीं किया है।
अच्छे हैं, लेकिन करते कैसे हैं, सवाल इस बात का है कि आप जब सत्ता में आएंगे
देखिए
और दूसरा उस कैपेसिटी में
तो उसको
जी, इसको इसको हम आगे बढ़ा लेंगे,
हो, आप काम करने की कैपेसिटी में हो जब भी।
जी
इस क्वेरी को, इस जिज्ञासा को इस हाँ।
अनिल जी, आप, मैं आपको एक मिनट अनिल जी, मैं आपको बताता हूँ, आप जो कह रहे हो सही कि सारी पॉलिटिकल पार्टी यही कहती है शायद, लेकिन इसी को तो बदलना है और इसीलिए समस्त भारतीय पार्टी ये कह रही है कि हम हम जो है इसको बदल कर दिखाएँगे, मौका मिलेगा तभी दिखाएँगे ना।
नहीं, उसमें उस कैपेसिटी में आएँगे तभी कर पाएँगे ना।
हाँ तो बिल्कुल ठीक बात है।
सुरेश जी, एक बड़ा सीधा सा सवाल है,
हाँ जी,
हाँ, हाँ, इसको इस बात को हम आगे
जनता आप पे भरोसा क्यों करे?
हाँ
बढ़ाएँगे, इस बात को
जनता आप पे भरोसा क्यों करे?
जनता, चलिए।
आगे बढ़ आगे बढ़ाएँगे। एक कमर्शियल ब्रेक लेना होगा मुझे।